लंबे इंतजार के बाद बारिश के सीजन में पहली बार बरगी बान के साथ गेट खोले गए हैं और इस विहंगम द्रश्य को देखने के लिए डैम के आसपास लोगों की भी भीड लगी रही और सभी इस द्रश्य का आनंद उठाते नजर आए इस द्रश्य को अपने मोबा और कैमरों में कैद करते दिखाई दिये लोगों का कहना है कि उनको इस पल का इंतजार था और जैसे ही उनको ये पता चला तो वो परिवार समेथ बरगी बान पहुँच गए बहुत ही अच्छा लगता है और बड़े डेमों में जब आपके एक एक करके खुलते हैं काफी अच्छा हम है लोगों में अस्तार दिखने मिला मैं और काफी हमें अच्छा लगा नजारा थो बहुत ही जदा अमेजिंग हैं क्यूंकि कि मैंने कभी सुना था कि गेट ओपन गेट ओपन होते हैं बट मैंने कभी व्यू देखा नहीं था और सबसे अच्छा चीज है कि गेट जो 7th गेट ओपन होने थे वो एक साथ नहीं हुए वन बाई वन हुए तो उसका जो व्यू था वह बहुत ही सुन्दर था बहुत अद्बुत था और देखिन में आप देखें 50.07 मीटर की उचाई तक खोल दिये गए हैं और इनसे 35,562 की उसक पानी छोड़ा जा रहा है बरगी बान के कारेपालन यंत्री अजय सूरे के अनुसार खोले गए साथ गेट में से गेट नमबर 10, 11 और 12 को डेढ़ डेढ मीटर गेट नमबर 9 और 13 को एक एक मीटर और गेट निकासी के मातरा घटाई या बढ़ाई जा सकती है इसके अलावा सोमबार को दोपर 12 बजे बान्थ का जलिस्तर 419 मीटर रिकॉर्ड किया गया था और इस समय इसमें लगबग 70,600 क्यूसिक पानी प्रवेश कर रहा था बान्थ के निचले छेतर के निवासियों से नर्मदा 10 फीट तक बढ़ सकता है